नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 22 मार्च 2022 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो भी हम इस वीडियो में Discuss करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं Explained page पे। Explained page पे एक आर्टिकल है जिसको हम डिटेल में समझेंगे, वो है कि सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के लिए एंट्रेंस टेस्ट है वो कैसे और क्यों कंडक्ट किया जा रहा है, उस पॉइंट ऑफ व्यू से इस आर्टिकल को देखेंगे। बाकी दो आर्टिकल्स उन पर एक बार नज़र डाल लेंगे, इसको पहले डिटेल में देखते हैं। देखो, मंडे की बात है जब यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन यूजीसी ने अनाउंस किया है कि अब एक Central University Entrance Test है वो कंडक्ट कराया जाएगा और जो 45 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं थ्रू आउट कंट्री उनके लिए ये मैंडेटरी होगा कि वो इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाने के बाद में मेरिट लिस्ट के बेसिस पे ही अपने यहाँ पर अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज़ के लिए जो ग्रेजुएशन कोर्सेज़ होते हैं उनके लिए एडमिशन ले। इसका मतलब ये हो गया कि अभी तक जो प्रोविज़न था जिसमें ट्वेल्थ क्लास की जो कट ऑफ रहती है, ट्वेल्थ क्लास में जो मार्क्स आते हैं फाइनल बोर्ड एग्ज़ाम में, उसी के बेसिस पे जो है मेरिट वो डिक्लेयर होती है और एडमिशन होते हैं। तो ऐसे में ये एंट्रेंस टेस्ट है वो अभी ट्वेल्थ क्लास के बेसिस पे जो रिजल्ट आता है और उसके बेसिस पे जो रैंकिंग डिक्लेयर होती है, कट ऑफ जाती है, उसके हिसाब से एडमिशन होती है, तो अब उसको हटा दिया जाएगा। तो अब क्या होगा कि एक तो ट्वेल्थ क्लास के बेसिस के ये मार्क्स हैं वो मैटर नहीं करेंगे। दूसरी चीज़ कि अलग-अलग सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ अपने हिसाब से अलग-अलग एंट्रेंस एग्ज़ाम करवाती हैं, तो अब क्या होगा, उनका जो बर्डन है अलग-अलग कंडक्ट करवाने की वजह से, ठीक है, तो उसकी वजह से स्टूडेंट को बहुत ज़्यादा परेशानी होती है कि कभी एक एग्ज़ाम का एक कॉलेज में एडमिशन के लिए एग्ज़ाम दिया तो उसी टाइम पे दूसरे कॉलेज के लिए दूसरा एग्ज़ाम देना है। तो ऐसे में एक कॉमन ही एग्ज़ाम हो जाएगा ना, सी यू ई टी। तो इससे क्या होगा, अलग-अलग एग्ज़ाम्स में माथा नहीं मारना पड़ेगा। वैसे देखा जाए तो ये कोई पहली बार नहीं है जब सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए इस तरीके से कॉमन एंट्रेंस एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने के एफर्ट्स किए गए हैं। इसके पहले भी 2010 में यूपीए की सेकंड गवर्नमेंट जो थी मनमोहन सिंह जी की लीडरशिप में, उन्होंने भी अपनी तरफ से central university common entrance test C U C E T launch किया था, पर वो जितना टारगेट किया गया था उतना अचीव नहीं कर पाई और अभी तक भी केवल 14 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ ने ही अभी तक ये जो 2010 का यूपीए गवर्नमेंट का जो टारगेट, ये जो C U C E T conduct करवाने का जो प्रोविज़न था उसको केवल 14 सेंट्रल यूनिवर्सिटी ने अडॉप्ट किया है। तो ऐसे में एक तो 14 सेंट्रल यूनिवर्सिटी और इसी को फिर अपग्रेड करके अब यूजीसी सी यू ई टी के तौर पे लॉन्च कर रही है। इसमें सभी 45 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ अब आ जाएंगी। तो जहाँ तक है इसका सक्सेस रेट या आप कह सकते हो कि इसका जो कवरेज है अभी करंटली सी यू ई टी का वो ज़्यादा है 2010 वाले वर्जन के कंपैरिजन में। और यही चीज़ नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में भी एनविसाज की गई थी कि हायर एजुकेशन के लिए अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए कॉमन एंट्रेंस कंडक्ट करवाया जाएगा, एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। अब आप देखो कि अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में दिल्ली यूनिवर्सिटी में, जिस दिल्ली यूनिवर्सिटी जैसी जो रेपुटेशन वाली कॉलेजेस है वहाँ पर जो इशू रहता है वो क्या कि जब ट्वेल्थ क्लास के मार्क्स के हिसाब से कट ऑफ रिलीज़ की जाती है तो वहाँ पर क्या होता है कि कुछ स्टूडेंट्स को बहुत बेनिफिट मिल जाता है। कैसे, मान लो एक स्टेट है एक्स, दूसरा स्टेट है वाई। मान लो एक स्टेट है यहाँ पर राजस्थान या हरियाणा, दूसरा स्टेट है केरला या तीसरा स्टेट है महाराष्ट्र। तो यहाँ पर जो स्कोर करने का जो तरीका है, ट्वेल्थ में जो मार्क्स देने का तरीका है, वो हर एक जगह पे अलग-अलग होता है। कुछ स्टेट्स में लिबरल मार्किंग होती है। अब लिबरल मार्किंग के चलते क्या होगा, उनका स्कोर ज़्यादा चला जाएगा। अब दूसरी तरफ महाराष्ट्र जैसे स्टेट्स में अगर देखें तो मान लो वहाँ पर लिबरल मार्किंग नहीं होती, थोड़ी सी टाइट मार्किंग होती है। तो एक बच्चा जिसकी एलिजिबिलिटी अच्छी खासी है, स्किल्स अच्छी हैं, पर स्कोर कम कर पा रहा है, क्यों? क्योंकि बोर्ड में मार्किंग ही इसी तरीके से मिलती है। दूसरी तरफ एक स्टेट हरियाणा, राजस्थान, कोई भी ऐसा स्टेट उठा लो जहाँ पर लिबरल मार्किंग होती है और वहाँ पर उनको स्कोर अच्छा मिल गया, तो इस केस में दोनों बच्चों को जब कम्पीट करवाया जाएगा, दोनों बच्चे जब दिल्ली यूनिवर्सिटी में जाने की कोशिश करेंगे तो उनमें प्रायोरिटी किसको मिल जाएगी, जिसके मार्क्स ज़्यादा हैं। तो ऐसे में बोर्ड एग्ज़ाम में मार्क्स पे कहीं ना कहीं एक बायसनेस का बिहेवियर देखने को मिलता है। तो इस वजह से एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट कराया है। बेशक इसमें यह भी प्रोविज़न रखे गए हैं कि मान लो दिल्ली यूनिवर्सिटी तो चलो ठीक है कि कॉमन एंट्रेंस टेस्ट के बेसिस पे ही अपने यहाँ पर एडमिशन्स लेगा, पर मान लो दूसरी कोई उसी से एसोसिएटेड कॉलेज है तो वो अपने हिसाब से अपने, अ, सेपरेट बोर्ड के जो मार्क्स हैं उनको मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बेसिस पे यूज़ कर सकते हैं। मतलब ये कि ये जो सी यू ई टी स्कोर है, जो central university exam entrance test है, इसका जो स्कोर है उसको तो यूज़ किया जाएगा ही, पर साथ में ये भी रख सकती हैं कि हाँ जी ट्वेल्थ में आपके मिनिमम इतना स्कोर तो होना ही चाहिए, पचास परसेंट, साठ परसेंट, सत्तर परसेंट, और फिर उसके बाद में स्कोर होना चाहिए इतना। तो इन दोनों के बेसिस पे भी एडमिशन लिए जा सकते हैं, पर सी यू ई टी एक तरीके से सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के लिए मैंडेटरी है। इसमें देखो एक स्टूडेंट के जो स्किल की है चेकिंग वो भी होगी। जैसे मान लो कोई म्यूज़िक में एडमिशन लेना चाहता है, कोई पेंटिंग में, कोई स्कल्पचर, कोई थिएटर, कोई यूनिवर्सिटी, तो उनके पास में स्किल की रिक्वायरमेंट होगी। तो ऐसे में उनका इंटरव्यू भी लिया जा सकता है और प्रैक्टिकल एग्जाम भी कंडक्ट करवाया जा सकता है रेस्पेक्टिव कॉलेज के द्वारा। इसके अलावा एम बी बी एस या फिर जे ई, ये जो इंजीनियरिंग के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम होती है उनके लिए आपको पता है जे ई और नीट जैसी एग्ज़ाम ऑलरेडी चल रही हैं, तो उनको यूज़ किया जाएगा इन सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन के लिए। ठीक है, बारहवीं के बोर्ड एग्ज़ाम के मार्क्स हैं उनको क्यों एक्सक्लूड किया गया, उसका कारण मैंने आपको बता दिया कि कई जगहों पर बहुत ही ज़्यादा जेनरस मार्किंग होती है, बहुत ही ईजी मार्किंग होती है, और कई जगहों पर बहुत टाइट मार्किंग होती है, तो जेनरस वाले को कहीं ना कहीं फ़ायदा मिल जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये एग्ज़ाम कंडक्ट कौन कराएगा। देखो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ये कंडक्ट कराएगी इस एग्ज़ाम को, जो कि ऑलरेडी जेई मेंस, यूजीसी नेट इस तरीके के एग्ज़ाम्स को कंडक्ट करवाती है। ठीक है, एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने के लिए जो मीडियम होंगे वो तेरह लैंग्वेजेस में अवेलेबल होंगे। ये तेरह लैंग्वेजेस यहाँ पे दी हुई है, इनके नाम आप देख सकते हो: हिंदी, मराठी, गुजराती, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, उर्दू, असमीज, बंगाली, पंजाबी, उड़िया एंड इंग्लिश, ये मीडियम होंगे।
अब देखो बात ऐसी है कि एग्ज़ाम का जो शेड्यूल होगा वो कुछ ऐसा होगा कि एग्ज़ाम में जो लोग भी एनरोल होना चाहते हैं उनको अप्रैल के फर्स्ट वीक में फॉर्म भरना होगा, ठीक है। जैसे कि आपको पता है जेईई मेंस का जो फॉर्म फिल होता है ना, उसमें तो क्या होता है कि अलग-अलग यूनिवर्सिटी अपने हिसाब से काउंसलिंग करती है। मतलब जेईई मेंस का, सॉरी, जेईई मेंस में जब काउंसलिंग होती है स्कोर आने के बाद में, तो सभी की सारे कॉलेजेस के एडमिशन के लिए एक जगह पे काउंसलिंग होती है और उसमें फिर बाद में काउंसलिंग कट ऑफ क्लियर करता चला जाता है, उसके हिसाब से बच्चों को एडमिशन मिलता चला जाता है। यहाँ पर क्या होगा, सी यू ई टी स्कोर एक बार अचीव हो जाएगा, फिर उसके बाद में स्टूडेंट अपनी चॉइस के हिसाब से अलग-अलग कॉलेज में जाके अप्लाई कर सकता है, जहाँ पर भी वो एलिजिबल होगा वहाँ पर उसको एडमिशन मिल जाएगा। मतलब काउंसलिंग जो है वो सेपरेटली होगी, ना कि जेईई मेंस की तरह एक साथ। हाँ, फ्यूचर में हो सकता है कि एक कंबाइंड काउंसलिंग का या जॉइंट काउंसलिंग का प्रोविज़न रख दिया जाए कि सी यू ई टी का जो स्कोर होगा उसके बेसिस पे पहले ही कॉलेज डिसाइड हो जाएगा कि हाँ जी आपको ये कॉलेज एलोकेट हो जाएगा काउंसलिंग के बेसिस पे। पर अभी जो शुरुआती साल है उसमें तो क्या होगा, अलग-अलग कॉलेजेस में जाकर के अलग-अलग तरीके से अप्लाई करना होगा स्टूडेंट्स को। अब देखो सी यू टी एग्ज़ाम कंडक्ट करने के लिए तीन पेपर होंगे, तीन पार्ट्स में। पहला पेपर तो होगा लैंग्वेज का, जिसमें तेरह लैंग्वेजेस में कंपटीशन एग्जाम होगा, जिसमें आप ये देख सकते हो, ये तेरह लैंग्वेजेस जो हमने प्रीवियसली देख ली वो, और इसके साथ में उन्नीस लैंग्वेजेस की एक बास्केट और होगी, उसका भी ऑप्शन अवेलेबल होगा, वो एग्ज़ाम भी पास करवाई जा सकती है। तो पहला तो हो गया लैंग्वेज से संबंधित। दूसरा हो गया उस पर्टिकुलर कैंडिडेट की जो डोमेन स्पेसिफिक नॉलेज है, जैसे कि वो इंजीनियरिंग से बिलोंग करता है या कोई दूसरे पॉलिटिकल साइंस से बिलोंग करता है, साइकोलॉजी, फिजिक्स, कोई भी सब्जेक्ट, तो उनमें क्या किया जाएगा कि कम से कम एक डोमेन उसको पिक करना पड़ेगा जिसमें कि वो टेस्ट देगा। फर्स्ट लेवल का तो लैंग्वेज का हो गया, दूसरा डोमेन स्पेसिफिक कि भाई आप किस स्ट्रीम में एडमिशन लेना चाहते हो, ठीक है, तो उसमें सत्ताईस डोमेन का ऑप्शन अवेलेबल होगा, उनमें से कम से कम एक डोमेन और ज़्यादा से ज़्यादा छः डोमेन को पास करना, ज़्यादा से ज़्यादा छः डोमेन पिक कर सकता है एक इंडिविजुअल, ठीक है। और वो डोमेन ट्वेंटी सेवन कौन कौन से हैं उनमें आप देख सकते हो accountancy, book keeping, biology, biological studies, biotechnology, ये ट्वेंटी सेवन पोर्शन, अ, डोमेन है। इनमें से कम से कम एक और ज़्यादा से ज़्यादा छः डोमेन पिक किए जा सकते हैं और उनको फिर एग्ज़ाम दिया जाएगा, एग्ज़ाम पास किया जाएगा, पास करना होगा। तीसरा वो होगा जो रहेगा जनरल नॉलेज से रिलेटेड, जिसमें current affair, general mental ability, numerical ability, quantitative reasoning, ये सारी चीज़ें होंगी। तो ऐसे तीन पेपर हो गए अलग-अलग। अब देखो बात ऐसी है कि किसी भी कॉलेज में आप एडमिशन के लिए जाते हो तो वहाँ पर उस कॉलेज में जिस भी कोर्स के लिए आप जा रहे हो उस कोर्स के लिए इन तीनों में से कौन से पेपर्स की रिक्वायरमेंट है वही पेपर आपको तैयार करने हैं, उन्हीं पेपर को केवल आपको पास करना है।
जैसे मान लो कहीं पे आपको एडमिशन के लिए जाना है कोर्स ए के लिए, कॉलेज का नाम है एक्स वाई जेड, तो एक्स वाई जेड कॉलेज में कोर्स ए आप करना चाहते हो, तो पता पड़ा कि आपने चेक कर लिया कि ए कोर्स में एडमिशन के लिए हमें पेपर वन और पेपर थ्री ही पास करना है, मतलब लैंग्वेज वाला और जीके वाला ही पास करना है। सेकंड जो है ना कोर्स, सेकंड वाला जो है डोमेन स्पेशलाइजेशन वाला, उसको पास करने की नौबत नहीं है। तो उस तरीके से आप केवल दो एग्जाम दे करके भी उस कॉलेज में जाकर के एडमिशन ले सकते हो उस पर्टिकुलर कोर्स में। आने वाले टाइम पे देखो, अभी तो देखो गवर्नमेंट ने सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ को ही कंपलसरी किया है, फिर प्राइवेट सेक्टर की जो कम, जो कॉलेजेज होंगी उनको भी डाल लिया जाएगा। फिर वो पीजी कोर्सेज़ की बात करें तो पीजी कोर्सेज में सी यू ई टी कोई एप्लीकेबल नहीं है। जैसे post graduation M A B, M A या एम कॉम, एम टेक, इन कोर्सेज़ के लिए एक इंडिविजुअल सीधा कॉलेज में जाएगा और जो ऑलरेडी चल रहा है ना सिस्टम उसी को फॉलो किया जाएगा। तो पीजी में कोई चेंजेस यहाँ पे नहीं किए गए हैं। तो ये था Central University Entrance Test. आगे चलते हैं। पाकिस्तान में इमरान खान की सरकार अब कभी भी गिर सकती है, हालत बहुत ख़राब हो रही है। आर्मी ने भी अपनी तरफ से पूरी ताकत लगा दी है और अपोजिशन पार्टीज़ भी पूरे तरीके से पुरजोर ताकत लगा रही है कि कैसे भी इमरान खान की सरकार को गिराया जाए। तो पाकिस्तान के इंटरनल पॉलिटिक्स हम बिल्कुल डिस्कस नहीं करेंगे। फिर देखो ये है, कल डीजल प्राइसेस में राइज़ किया गया है प्राइसेस में, ये कि अगर बल्क में कोई अगर डीजल खरीदता है तो उसको पच्चीस रुपये पर लीटर के हिसाब से एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। इसका मतलब ये हो गया कि अगर आप एक साथ बहुत सारा डीजल खरीदते हो तो आपको एक सौ बाईस रुपये पर लीटर के हिसाब से डीजल मिलेगा। जबकि रिटेल डीजल परचेजर है, जैसे आप कोई गाड़ी में डीजल डला रहे हो हज़ार, बारह सौ, पाँच सौ का, तो, तो तब आपको केवल नाइन्टी फोर रुपीज़ का एक लीटर डीजल मिल जाएगा। तो ऐसे में जहाँ पर ज़्यादा कंजम्पशन है डीजल का, जैसे ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर, रेलवे की बात कर लो, या फिर जो डीजी सेट होते हैं जिनसे कि पावर बैकिंग दी जाती है कहीं पर भी बिल्डिंग में या कहीं पर भी, है ना, तो वहाँ पर डीजल कंजम्पशन ज़्यादा होता है तो वो महंगा पड़ेगा। और इसकी देखो मार फिर कहीं ना कहीं ओवरऑल हमें मार्केट में भी देखने को मिल सकती है इन्फ्लेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये चीज़ बताई जा रही है इसमें, ठीक है। बाकी तो इतना कुछ खास नहीं है, मेन जो चीज़ थी वो यही थी। आगे चलते हैं। ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच में कल जो बातचीत हुई है वर्चुअल कॉन्फ्रेंस के थ्रू प्राइम मिनिस्टर, दोनों तरफ के प्राइम मिनिस्टर्स के बीच में, तो उसमें कुछ एग्रीमेंट्स फाइनलाइज हुए हैं। उन एग्रीमेंट्स में एक बार हम नज़र डालेंगे, जिनमें पहला एग्रीमेंट हुआ है कि दोनों कंट्रीज़ मिलकर के स्टैब्लिश कर देंगे जन, general general Rawat India Australia young defence officers exchange programme. इसका मतलब डिफेंस सेगमेंट में ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे, पर्सनल्स को तैयार किया जाएगा। दूसरा कि ऑस्ट्रेलिया में जिस तरीके से सोवरन या फिर जो पेंशन फंड्स इन्वेस्ट करते हैं ना वहीं की वहीं पे, उसी तरीके से उन फंड्स को एनकरेज किया जाएगा कि वो इंडिया में आकर के इन्वेस्ट करें। और एनकरेजमेंट क्या है कि जो टैक्स बेनिफिट्स ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया के इन फंड्स के द्वारा इन्वेस्ट करने पे इन फंड्स को मिलता है, वो का वो बेनिफिट इंडिया में इन्वेस्ट करने पर भी मिलेगा।
तीसरा जो एग्रीमेंट है वो ये कि ऑस्ट्रेलिया में जो क्रिटिकल मिनरल है, फॉर एग्जांपल हमने कल बात की थी लिथियम की, जो कि बैटरी प्रोड्यूस करने में हेल्प करता है, ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर हमारा बहुत फोकस है। तो ऐसे में उन मिनरल्स को प्रोड्यूस करने के लिए हमारी तरफ से खनिज विदेश लिमिटेड, इंडिया लिमिटेड और ऑस्ट्रेलिया की तरफ से सी एम एफ ओ के बीच में एम ओ you sign हुआ है। एक intent of, letter of intent, that means एक ऐसा एग्रीमेंट फाइनलाइज हुआ है जिसके तहत दोनों कंट्रीज कोऑपरेशन दिखाएंगे कि जो इंडियंस जा कर के ऑस्ट्रेलिया में सेटल होते हैं उनके लिए अच्छी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करने का स्कोप, that means migrants के लिए फैसिलिटी अवेल कराना। फिर नेक्स्ट एग्रीमेंट हुआ है वो ये कि दोनों कंट्रीज़ मिलकर के एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को रिकॉग्नाइज करेंगे। ऑस्ट्रेलिया के स्टूडेंट्स ने अगर ऑस्ट्रेलिया में एजुकेशन लिया तो वो इंडिया में रिकॉग्नाइज होगी, और इंडियन स्टूडेंट्स ने इंडिया में कोई एजुकेशन लिया तो उसको ऑस्ट्रेलिया में रिकॉग्निशन मिलेगा। एमओयू हुआ है दोनों कंट्रीज़ के बीच में कि हम कैसे भी करके ब्रॉडकास्टिंग को और ज़्यादा इंक्रीज़ करेंगे। तो इंडिया की तरफ से तो प्रसार भारती और ऑस्ट्रेलिया की तरफ से एस बी एस, इन्होंने मिलकर के ये इतने सारे एग्रीमेंट्स फाइनलाइज हुए हैं। और इंडो पैसिफिक रीजन को लेकर के बातें वही आई हैं। जापान के प्राइम मिनिस्टर जो अभी आए थे उनसे भी जो बातचीत हुई थी एग्जैक्टली वही बातें यहाँ पर हुई है। ऑस्ट्रेलिया इंडिया दोनों क्वाड के मेंबर हैं, ओके, यही चीज़ है। आगे चल, ऑस्ट्रेलिया ने वैसे कहने को ये कहा है कि रशिया जो भी कर रहा है गलत है, रशिया को तो अच्छे से लताड़ा है, पर इंडिया को ये भी कहा है कि हम समझ सकते हैं कि आपकी मजबूरी क्या है, कि आप क्यों रशिया से ओपनली रशिया को क्रिटिसाइज़ क्यों नहीं कर रहे हो, तो हमारी सेंसिटिविटीज़ को भी समझ रहा है ऑस्ट्रेलिया, ये बात यहाँ पे बताई जा रही है। आगे चलते हैं। फिर नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो ये कि लद्दाख के लोगों ने एक प्लान किया है कि वहाँ पर जो वॉल्स हैं, that means भेड़िए जो आते हैं उनको बचाया जाए, और साथ में उन भेड़ियों को बचाने के साथ साथ में उन भेड़ियों के द्वारा अगर किसी के जानवरों को खाया जाता है तो उनको इंश्योर करना कि जी आपके लाइव स्टॉक का नुकसान हुआ है भेड़ियों को बचाने के चक्कर में, तो आपको उसके बदले में पैसा दे दिया जाएगा। तो ये अपने आप में एक कहते हैं ना कि वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करने का एक अच्छा मुहिम है, वो शुरू किया गया है। तो बेसिकली ये जो तिब्बतन वॉल्स हैं, क्योंकि लद्दाख वाले एरिया में तिब्बतन वॉल्स आएंगे, तो इन वॉल्फ को शेड्यूल वन में कंसिडर किया हुआ है wild life protection act of 1972। इसका मतलब हमारे देश में हाईएस्ट जो प्रोटेक्शन मिल सकती है ना, वो प्रोटेक्शन मिली हुई है इन तिब्बतन वॉल्फ को। होता क्या है कि ये तिब्बतन वॉल्फ हैं, ये जो वहाँ पर रहने वाले जो लोगों के खुद के जो जानवर होते हैं, जिनमें तिब्बतन गोट बकरियां हैं, उनको वो पाल के रखते हैं। तो ये भेड़िए क्या करते हैं, उन बकरियों को और इन जानवरों को खा जाते हैं। तो ऐसे में लाइवलीहुड के लिए डेजर्ट एरिया में आपको पता है इन जानवरों पे डिपेंडेंसी होती है, यही उनके एसेट होते हैं, और उनको अगर कोई खाएगा तो लोग क्या सोचते हैं इन भेड़ियों को मारने के लिए। तो ऐसे में एक अरेंजमेंट बना करके रखते हैं जिसको बोलते हैं शेंडोंग। कैसा अरेंजमेंट हो, खड्डा खोद दिया, खड्डा खोदने के बाद में उसमें इस तरीके का वी शेप में एक स्ट्रक्चर क्रिएट कर देते हैं और अंदर किसी बकरी को छोड़ देते हैं, कोई भी लाइव स्टॉक को, और वो बकरी की स्मेल और आवाज़ सुन करके वो भेड़िया जब इसके पास आता है तो वो जंप करेगा अंदर, और अंदर जंप करने के बाद में वो वहाँ पर ट्रैप हो जाता है। फिर लोग वहाँ पर आते हैं और फिर उसको पत्थरों से मार मार के और उस भेड़िए को मार देते हैं। इस तरीके से ये वॉल्फ ट्रैप होता है एक तरीके से, जिसको बोलते हैं शेंडोंग, ठीक है। पर इसकी वजह से क्या हो गया, वहाँ पर वॉल्फ की जो पॉपुलेशन है वो लगातार डिक्लाइन कर गई, तिब्बतन वॉल्फ की। इसलिए वहाँ पर एक इन एक कह सकते हैं ना, एक एडवाइजर एडवोकेसी ग्रुप है जिसका नाम है नेचर कंजर्वेशन फाउंडेशन। उन्होंने अपनी तरफ से एफर्ट लगाए हैं कि कैसे भी करके वॉल्फ की पॉपुलेशन है उसको भी डिक्लाइन नहीं होने देना और लोगों को जो नुकसान हो रहा है उसके लिए उनको इंश्योर कर देना। मतलब कि अगर उनके जानवरों को वॉल्फ के खाने की वजह से उनकी डेथ हो गई जानवरों की, तो उन परिवारों को कॉम्पनसेशन दिया जाएगा। क्योंकि वॉल्फ जो है वो अगर हम देखें ना तो एक, एक तरीके से ये कौन से वॉल्फ, तिब्बतन वॉल्फ की हम बात कर रहे हैं। तो इनका कैटेगराइजेशन अगर हम देखें तो इनकी पॉपुलेशन पिछले कई सालों में लगातार गिरी है। वॉल्फ की बत्तीस सब स्पीसीज़ में से एक है जो कि सबसे पुरानी स्पीसी मानी जाती है। तिब्बतन वोल्फ है वो हिमालयन रीजन में, तिब्बत, चाइना, इस वाले एरिया में घूमते रहते हैं, ये यहीं पे घूमते, इनकी रेंज है ये। और जबकि इंडियन वॉल्फ है ना, ये पेनिनसुलर इंडिया में मिलते हैं। ओके, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई जा रही है। अब आपको जो काम करना है वो ये कि तिब्बतन वोल्फ है ना, ये देखो यहाँ पर बताया हुआ है, ये तिब्बतन वोल्फ है, ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, ठीक है। यहाँ पर तो कंजर्वेशन की रिक्वायरमेंट हुई कि नहीं, तो आपको अब करना क्या है, एक बार आप गूगल करके इसको वेरीफाई कर लेना कि तिब्बतन वॉल्फ की क्या कैटेगरी है, किस कैटेगरी में ये आता है। ये आपका टास्क है, करोगे आप ये काम, ठीक है। आगे चलते हैं। फिर इकोनॉमी पेज पे अगर हम नज़र डालें तो यहाँ पर आरबीआई ने ये कहा है कि अभी जो फर्स्ट क्वार्टर आएगा 2022-23 का, ठीक है, तो इसमें जो स्मॉल सेविंग स्कीम्स है ना, बोला उन पे जो इंटरेस्ट रेट पे की जाती है गवर्नमेंट के द्वारा, इन्वेस्टर्स को पे किया जाता है, तो बोला उसको और कम करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ तो है स्मॉल सेविंग स्कीम्स में कौन कौन सी स्कीम कंसिडर होती है, तो उनमें देख लो, एक तो पीपीएफ पब्लिक प्रोविडेंट फंड, एक सुकन्या समृद्धि योजना, एक होती है सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम, एक होती है नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट और एक होती है पोस्ट ऑफिस डिपॉजिट्स। ये मिलकर के स्मॉल सेविंग स्कीम बनती है और इनमें जो रिटर्न मिलता है जो भी इन्वेस्ट करते हैं, तो पीपीएफ में सात पॉइंट एक परसेंट, या फिर आप देख सकते हो सुकन्या समृद्धि योजना की बात करो तो वहाँ पर आपको मिलती है सेवन पॉइंट फोर परसेंट, मतलब अच्छा खासा इंटरेस्ट रेट मिल रहा है कि नहीं। जबकि दूसरी तरफ बैंकों में जो डिपॉजिट कराया जाता है, फॉर एग्जांपल हम टर्म डिपॉजिट की बात करें, जैसे एफ डी, आर डी, इनकी बात करें, तो वहाँ पर रिटर्न कितना मिल रहा है, मैक्सिमम पाँच परसेंट या पाँच पॉइंट तीन परसेंट। तो एक तो कहाँ सात परसेंट, साढ़े सात परसेंट और एक कहाँ पाँच परसेंट। तो लोग बैंकों की बजाय इन स्मॉल सेविंग स्कीम्स में इन्वेस्ट करते हैं फिर, क्योंकि रिटर्न जहाँ मिलेगा वहीं इन्वेस्ट करेंगे।
अब क्या होता है कि बैंकों के पास में जो डिपॉजिट्स हैं, सेविंग्स हैं, वो आती है कम, तो बैंकों के पास में स्पेस कम हो जाता है जिससे कि वो financial activity, credit facilities avail करा सकें। तो ऐसे में स्मॉल सेविंग स्कीम्स की इंटरेस्ट रेट और कम हो, ये चाहता है आरबीआई। दूसरी तरफ ये स्मॉल सेविंग स्कीम्स में जो इंटरेस्ट रेट फिक्स होती है ना, वो डिसाइड की जाती है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ का क्या इंटरेस्ट रेट चल रहा है, यील्डिंग क्या चल रही है। क्योंकि होता क्या है कि पीपीएफ में, सुकन्या समृद्धि स्कीम में, इनमें जो लोग भी पैसा डालते हैं ना, ये पैसा बेसिकली पब्लिक अकाउंट के अंडर जाता है। अब पब्लिक अकाउंट का पैसा सीधा गवर्नमेंट यूज़ करती है, और गवर्नमेंट अगर पैसे को यूज़ करती है तो ऐसे तो है नहीं फ्री फंड का है मामला, गवर्नमेंट उसमें से पैसा निकाल करके यूज़ करती है तो रिटर्न में पैसा डालना भी पड़ता है, और पैसा यूज़ करने से पहले गवर्नमेंट को वहाँ पर सिक्योरिटीज़ सेव करनी होती है। मतलब ये कि हम पैसा इस अकाउंट से निकाल रहे हैं, गवर्नमेंट ये बोलेगी कि हम इससे पैसा निकाल रहे हैं इन स्मॉल सेविंग स्कीम से, पर इसके बदले ये गारंटी है कि ये हम कागज़ रख रहे हैं हमारे गिरवी, जिनको हम गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ बोलते हैं, कि हाँ पाँच साल के बाद में, दस साल के बाद में ये कागज़ हम वापस निकाल लेंगे और आपको ब्याज सहित आपका पैसा लौटा देंगे। तो ऐसे में गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ के इंटरेस्ट के हिसाब से ही इनका भी डिसीजन होता है, किनका, स्मॉल सेविंग स्कीम्स में रिटर्न का। तो ऐसे में आरबीआई का ये कहना है कि स्मॉल सेविंग इंटरेस्ट रेट जो मिलती है ना उसको और रिड्यूस करो, जिससे कि बैंकों की तरफ थोड़ा रुझान आए और जिससे कि क्रेडिट फैसिलिटी और अच्छे से दी जानी पॉसिबल हो सके, नहीं तो बैंकों के पास में प्रॉब्लम रहेगी। इसके आगे यूक्रेन की वजह से जो स्पिल ओवर आया है हमारी इकोनॉमी में, तो हमारे आरबीआई के जो गवर्नर हैं उनका ये कहना है कि हमारी इकोनॉमी बिल्कुल रेडी है, इन शॉक्स को हैंडल करने में कोई इशू नहीं है इसमें, ठीक है, चाहे वो इन्फ्लेशन ही क्यों ना हो, क्योंकि क्रूड ऑयल महंगा हुआ है तो इसकी वजह से महंगाई तो बढ़ेगी ही। अभी हमने देखा कि पच्चीस रुपये पर लीटर के हिसाब से अगर बल्क बायर परचेज़ करता है तो उसको एक सौ बाईस रुपये पर लीटर के हिसाब से पे करने पड़ेंगे डीजल के भाव। क्रिप्टो करेंसीज को लेकर के लोकसभा में बातचीत हुई तो मिनिस्ट्री और जो फाइनेंस मिनिस्ट्री की तरफ से स्टेटमेंट रिलीज हुआ है उनका एक ही कहना है कि जी कैसे भी करके जो स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर पंकज चौधरी, उनका ये कहना है या वर्चुअल डिजिटल एसेट ले लो या फिर जो क्रिप्टो करेंसीज हैं, बोले इनमें जो भी लेन देन होगा उस लेन देन में किसी को नुकसान हो रहा है तो नुकसान के लिए कोई इन, इनकम टैक्स में रिबेट नहीं मिलेगी, छूट बिल्कुल भी नहीं मिलेगी। इवन इंफ्रास्ट्रक्चर, देखो क्रिप्टो करेंसीज की माइनिंग के लिए आपको बड़े-बड़े कंप्यूटर, बड़े-बड़े सिस्टम्स तैयार करने होते हैं, तो उसके लिए भी एक तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर में आप इन्वेस्ट करते हो। तो यहाँ पर मिनिस्ट्री की तरफ से ये स्टेटमेंट दिए गए हैं कि आप चाहे कितना ही क्रिप्टो करेंसीज को प्रोड्यूस करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर बना लो, पर वहाँ पर आपको इनकम टैक्स में छूट नहीं मिलेगी। गवर्नमेंट जल्दी इसके लिए नए प्रोविजंस लेके आने वाली है, ये बताया जा रहा है। कल तो ये न्यूज़ थी कि जीएसटी एम्बिट में लाने की बातचीत चल रही है।
इसके अलावा चिप सेक्टर को प्रमोट करने के लिए लगभग 6000 से ज़्यादा स्कॉलर्स तैयार हो रहे हैं और ढाई लाख से ज़्यादा वर्कर्स को ट्रेनिंग देने के लिए ट्रेनिंग हब तैयार किए जा रहे हैं। स्कॉलर्स का मतलब रिसर्च एंड डेवलपमेंट, वर्कर्स का मतलब जो आईटीआई लेवल के जो इंडिविजुअल्स होते हैं जो कि मैन्युअली हाथ से काम करेंगे। तो आप देखो हमारे यहाँ पर all India survey of higher education के हिसाब से देखें तो हमारे यहाँ पर पीएचडी में एडमिशन 2015-16 में जहाँ सवा लाख होते थे ना, वो अब बढ़कर के दो लाख से भी ज़्यादा हो गए हैं। इसका मतलब पीएचडी होल्डर्स भी हमारे यहाँ पर अच्छे खासे प्रोड्यूस हो रहे हैं। अब रही सही में जो मैन्युफैक्चरिंग होनी चाहिए थी सेमीकंडक्टर चिप्स की, वो अभी तक नहीं है अप टू द मार्क। अब वो उसी को प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट एफर्ट्स लगा रही है। एक छोटी सी न्यूज़ इधर है कि लगभग 18 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज़ ने अपनी तरफ से ड्राफ्ट रूल्स है ना वो पब्लिश कर दिए हैं। किससे संबंधित? जो चार लेबर कोड थे ना, कौन कौन से? Labour code on wages, labour code on social security, labour code on industrial relations and occupation, labour code on health and working condition, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ लेबर के द्वारा तैयार किए गए थे। पहले 44 लॉज थे, उनको कोडिफाई करके अब चार कोड्स में कन्वर्ट कर दिया गया है। तो ये एक प्रोविज़न है। तो इन चार लेबर कोड्स के बारे में एक बार पढ़ लेना भाई UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके आगे अगर वर्ल्ड पेज पे जाए तो हमारे लिए एक न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, सीधा वहीं पे चलेंगे, ज़्यादा इधर उधर ना भटकते हुए, कि जयंती घोष, इनका नाम जो है वो advisory board of United Nation में ले लिया गया। मतलब इनको एक इम्पोर्टेंट एडवाइज़र के तौर पे अपॉइंट किया गया है यूनाइटेड नेशंस में। ठीक है, तो ये अपॉइंटमेंट किसके द्वारा की गई है? United Nation secretary general Antonio Guterres के द्वारा। ठीक है, ये 66 ईयर्स ओल्ड हैं, प्रोफेसर हैं यूनिवर्सिटी ऑफ मैसाचुसेट एमहर्स्ट में, एमहर्स्ट में, और अभी इकोनॉमिक्स पढ़ा रही थी। ओके, तो ऐसे में इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला है। तो पूछा जा सकता है जयंती घोष रिसेंटली न्यूज़ में थी, तो यूनाइटेड नेशन में इनका अपॉइंटमेंट हुआ है, यूनाइटेड नेशन यूनिवर्सिटी, और इसके अलावा executive office of secretary general, इनके साथ मिलके ये काम करेंगी। तो मेन मेन जो न्यूज़ थी वो हमने देख ली है, कुछ बच गया हो तो देख लेना। बाकी कल से आपको ये जो न्यूज़ वाला सेक्शन है ये जहाँ तक है दोपहर तीन बजे से पहले पहले ही मिलने लग जाएगा। ये परमानेंट है। सुबह वाला वीडियो जो है वो आपको आठ से नौ के बीच में मिल ही जाता है। ये जो शाम वाला जो इतनी लेट होने लग गया इस वीडियो को अब सेटल किया जा रहा है, आपको तीन बजे से पहले पहले मिल जाएगा। तो आप अब कंटिन्यू बने रहिए, ठीक है। Thank you.